नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके चैनल पे जहां हम बात करते हैं महिलाओं की स्वास्थ्य समस्याओं के बारे में। मैं हूं Dr Khushboo, मैं एक गायनेकोलॉजिस्ट और आईवीएफ कंसल्टेंट हूं। फ्रेंड्स, MTP kit का abortion की दवाइयों का सही इस्तेमाल कैसे किया जाए, इसके लिए हमने एक video बनाया था जिसे आप बहुत लाइक कर रहे हैं, पसंद कर रहे हैं, उसके लिए thank you. Friends, इससे, इसके comment box में बहुत सारे क्वेश्चंस आए थे, confusion मुझे लगा कि लिसनर्स को हो रही है कुछ कुछ चीज़ों को, कुछ पॉइंट को लेके। तो आज के video में हम उन्हीं comment box में जो जो क्वेश्चन आपने पूछा है, जो छोटी छोटे कन्फ्यूजन्स लोगों को होती हैं इसके यूज़ के बारे में, आज हम वही डिस्कस करेंगे। तो पहला सवाल, कितने वीक्स की pregnancy, कितने दिनों की pregnancy MTP kit use करके अबॉर्ट की जा सकती है? 63 डेज़ की, यानी कि लगभग 9 सप्ताह की pregnancy हम MTP kit से अबॉर्ट कर सकते हैं। 7 वीक्स की pregnancy के आसपास रिजल्ट्स बहुत अच्छे आते हैं, बट 9 वीक्स तक अबॉर्शंस किए जा सकते हैं MTP kit का यूज़ करके, इसलिए 9 वीक्स तक हम सेफ बोलते हैं। इसे कैलकुलेट कैसे करें? तो सपोज अगर आपका पीरियड्स जो है लास्ट मेंस्ट्रुअल पीरियड्स 1 मार्च को आया था, उसके बाद आप 1 अप्रैल के आसपास में अपने पीरियड्स को एक्सपेक्ट करते हो कि आने वाला है, पीरियड्स मिस हो गए, आपने pregnancy टेस्ट की 5 अप्रैल को, तो कितने वीक की pregnancy 5 अप्रैल तक होती है? तो first day of last menstrual period से हम कैलकुलेट करें तो फर्स्ट से आपके 31 मार्च तक आपके जो 31 डेज होते हैं एंड अप्रैल में 5 दिन, तो टोटल 36 डेज की आपकी pregnancy होती है। That comes around five weeks of pregnancy, मतलब आपकी pregnancy 5 सप्ताह की होती है। कैसे हमने कैलकुलेट किया? मार्च में फर्स्ट को आए थे तो टोटल 30 डेज उधर आपके होते हैं और 5 डेज इधर, thirty five days divided by seven, क्योंकि वीक में 7 डेज होते हैं, that is equal to 5, यानी 5 सप्ताह की pregnancy है। इसी तरीके से आप अपने pregnancy के दिनों को कैलकुलेट कर सकते हैं, कितने दिन की pregnancy हुई, कितने वीक्स की pregnancy हुई। दूसरा सवाल, क्या MTP kit हम शॉप से खरीद के खा नहीं सकते हैं? क्या डॉक्टर के पास जाना ज़रूरी है? फ्रेंड्स देखिए, MTP kit को कैसे खाना है मैं भी आपको बता रही हूँ, जहाँ से आपने medicine लिया वो भी आपको बता देंगे, लेकिन जो contraindications है, किस पेशेंट को खाना चाहिए, किस पेशेंट को नहीं खाना चाहिए, कौन से पेशेंट में रिस्की हो सकती है, ये आपके डॉक्टर ही आपको बता सकते हैं। That's why हम हमेशा रिकमेंड करते हैं कि आप MTP kit खाने के पहले डॉक्टर से कंसल्ट करें, ताकि हम जो भी परसेंटेज complications के हैं, कम ही हैं, उसे हम प्रिवेंट कर सके, क्योंकि एक लाइफ भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। That's why doctor के पास जाना ज़रूरी है। अगर डॉक्टर आपका चेक कराते हैं MTP kit खिलाने के पहले हीमोग्लोबिन चेक कराया, हीमोग्लोबिन अगर कम आता है, आपकी ब्लड ग्रुप अगर नेगेटिव आती है, वैसे केसेस में कुछ प्रिकॉशंस लेने पड़ते हैं। हीमोग्लोबिन काफ़ी कम है तो वैसे केसेस में हम MTP kit नहीं देते हैं। अगर आर एच नेगेटिव pregnancy है तो कुछ इंजेक्शंस होते हैं जो पेशेंट को दिए जाते हैं, तो वो डॉक्टर ही समझ सकते हैं। डॉक्टर एक अल्ट्रासाउंड आपकी कराते हैं, अल्ट्रासाउंड कराना भी बहुत ज़रूरी है। Coming to our third question कि क्या अल्ट्रासाउंड करा के MTP kit खिलाना चाहिए? यस, एक डॉक्टर आपका जब अल्ट्रासाउंड कराते हैं वो कई चीज़ों को देखते हैं कि आप वो कंफर्म करते हैं कि आपकी प्रेगनेंसी कितने दिन की है, एग्जैक्टली प्रेगनेंसी यूट्रस के अंदर ही है या यूट्रस के बाहर है। कई बार अस्थानीय प्रेगनेंसी हो जाती है, एक्टोपिक प्रेगनेंसी हो जाती है, ट्यूब में प्रेगनेंसी लग जाती है, तो वैसे में MTP kit सक्सेसफुली अबॉर्ट नहीं कराती है। इनफैक्ट कई बार ट्यूब्स रप्चर हो जाते हैं। इसलिए इन चीज़ों को रूल आउट करके MTP kit खाना चाहिए। इन केस आपको आपका पीरियड्स याद नहीं है या फिर लास्ट पीरियड्स में सिर्फ हल्की फुल्की स्पॉटिंग हुई होती है लेकिन प्रेगनेंसी उसके पहले रुक गई है, तो नाइन वीक्स से ज़्यादा की प्रेगनेंसी हो गई, आपने कैलकुलेट किया सेवन, एक्चुअली टेन वीक्स की प्रेगनेंसी थी, वैसे में जो abortion होता है वो इनकम्प्लीट होता है, फेलियर हो जाती है, ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा होती है, पेशेंट को कई बार इमरजेंसी में एडमिट करने की ज़रूरत पड़ती है। इसलिए कुछ कुछ complications को प्रिवेंट करने के लिए अल्ट्रासाउंड करना, डॉक्टर के पास जाना बहुत ज़रूरी है। इसलिए मैं आपको बार बार कहती हूँ, आप कोई भी मेडिसिन, इस तरह की मेडिसिन स्पेशली जब भी ले तो आप अपने डॉक्टर को कंसल्ट ज़रूर करें। लोगों ने MTP kit के खाने के तरीके के बारे में भी बहुत सारे सवाल किए। क्या मीजोप्रोस्टॉल हम चारों गोलियां एक साथ खाएं, क्या दो दो अलग करके गोली खा सकते हैं बारह बारह घंटे के डिफरेंस पे या नहीं, अगर एक गोली भूल गए तो क्या होगा, मुंह से खाएं या फिर जीभ के नीचे रखें, इस तरीके के बहुत सारे कंफ्यूजन से थे इसके डोजिंग को लेके जो मैंने देखा। MTP kit में पांच गोलियां होती है, एक मिफेप्रिस्टोन की और चार मीजोप्रोस्टॉल की। मिफेप्रिस्टोन को डे वन पे खाना होता है, यानी आज आपने खा लिया, और मीजोप्रोस्टॉल की चार गोलियां कई तरीकों से ली जाती है। एक तरीका जो मैंने आपको बताया था कि चार गोलियों को हमने जीभ के नीचे रख लिया या फिर अपने बकल म्यूकोसा और टीथ के बीच में रख लिया, एक ये तरीका है। कई लोग जो मीजोप्रोस्टॉल की चार गोलियां होती हैं उसे दो दो गोली करके 24 घंटे के बाद में स्टार्ट करते हैं, यानी आज हमने मिफेप्रिस्टोन की गोली खा ली, 24 घंटे के बाद में दो मीजोप्रोस्टॉल की गोली खा लेंगे और उसके 24 घंटे के बारे में के बाद में दो मीजोप्रोस्टॉल की गोली खा लेंगे। ये भी एक तरीका है। या फिर कई लोग एडवाइस करते हैं कि आज आपने मिफेप्रिस्टोन की गोली खा ली और दो दिन के बाद में एग्जैक्टली 48 आवर्स के बाद में दो गोली मीज़ो की खा ली और फिर आधे एक घंटे के बाद में दो गोली मीज़ो की खा ली। रूट्स में भी वेरिएशन होता है, कोई बोलते हैं आप ओरली खा सकते हैं, कुछ लोग मुंह जो सबलिंगुअल रूट है उसे पसंद करते हैं, कुछ डॉक्टर्स बकल म्यूकोसा के बीच में रखने के लिए जस्ट जो हमारा मुंह का जो अंदर का हिस्सा है उसके अंदर रखने के लिए बोलते हैं, कुछ लोग वेजाइना में योनि के रास्ते में डालना पसंद करते हैं। तो ये वेरिएशंस होते हैं, जो आपके डॉक्टर आपको प्रिस्क्राइब करे आप उसे फॉलो करें। आ, सबके रिजल्ट्स ऑलमोस्ट सेम होते हैं, थोड़े बहुत जो सबलिंगुअल रूट होता है उसके रिजल्ट्स ज़्यादा अच्छे देखने को मिलते हैं, यानी जो टंग के नीचे हम गोलियों को रखते हैं उसके रिजल्ट्स अच्छे होते हैं, बट ऑलमोस्ट सबका सिमिलर है, इसलिए जो भी रूट आपके डॉक्टर आपको एडवाइस करते हैं आप उसे फॉलो कर सकते हो। फिर बहुत कॉमनली पूछा जाने वाला सवाल है कि कैसे पता चलेगा कि मेरा प्रोसेस कंप्लीट हो गया या नहीं, abortion कंप्लीट हुआ या नहीं। तो फ्रेंड्स, जैसे ही आप दवाइयाँ खाते हैं उसके फोर टू सिक्स आवर्स के बाद में आपको पेन शुरू हो जाता है, पेन हो रहा है, ब्लीडिंग हो रही है, ब्लीडिंग के साथ में क्लॉट्स पास हो रहे हैं या फ्लैशी मास पास हो रहा है, तो ये एक साइन है कि आपका प्रोसेस स्टार्ट हो गया है। कंप्लीट हुआ है या नहीं, यूजुअली अगर पूरा एक मांस का टुकड़ा फ्लैशी मांस कंप्लीट सा आता है तो यूजुअली वो abortion होता है वो कंप्लीट हो जाता है। कई बार लोगों को हल्की फुल्की ब्लीडिंग होके रुक जाती है, तो अगर हल्की फुल्की ब्लीडिंग होके रुक गई तो चांसेस होते हैं कि आपका जो प्रोसीजर है या तो फेल हो गया है या इनकम्प्लीट हुआ है। वैसे में आपको आपके डॉक्टर को कंसल्ट करना है जो आपको अल्ट्रासाउंड एडवाइस करते हैं to rule out retained product of conception, यानी अल्ट्रासाउंड से हमें पता चलता है कि आपका प्रोसीजर कंप्लीट हुआ है या नहीं कंप्लीट हुआ है। एक और बहुत कॉमनली पूछा जाने वाला क्वेश्चन है कि MTP kit का success rate क्या है। फ्रेंड्स, ये बहुत बहुत अच्छी दवाइयाँ होती हैं, ये आप घर बैठे बैठे आपको बिना सर्जिकल किसी भी प्रोसीजर के थ्रू गए हुए आपका abortion हो जाता है 95 टू 98% केसेस में, अगर आप इसे सही तरीके से लेते हैं। यानी कि जो भी प्रोसीजर मैंने आपको एक्सप्लेन किया, नाइन वीक्स के अंदर की pregnancy होगी और आप अच्छे से आप गोलियों को लेते हैं, कंप्लीट कोर्स लेते हैं, तो आपका abortion 97 टू 98% में कंप्लीट हो जाता है। सिर्फ एक से दो प्रतिशत केसेस में ये प्रोसीजर जो होता है वो फेल होता है और आपको सर्जिकल मेथड डीएनसी या फिर सक्शन इवैक्यूएशन कराने की ज़रूरत पड़ती है। So it's a very safe and successful medicine. किन पेशेंट्स को MTP kit नहीं लेना चाहिए? अगर आपको MTP kit के किसी भी दवा से कभी पास्ट में एलर्जी हुई है, आपको ये दवाएं नहीं लेनी है दोबारा। अगर आपको आस्थमा है, दमा की बीमारी है, तो MTP kit को ध्यान से लें या फिर कोशिश करें कि किसी और मेथड ऑफ abortion को इस्तेमाल करें, MTP kit ना लें। अगर अनीमिक है, पोरफायरिक है, हीमोग्लोबिन आपका कम है, शरीर में खून की कमी है, तब भी MTP kit अवॉइड करना चाहिए। ब्रेस्ट फीडिंग में अगर आप दूध पिलाते हैं तो जब मीजोप्रोस्टॉल की गोली लेते हैं उसके पाँच से छः घंटे तक ब्रेस्ट मिल्क में मीजोप्रोस्टॉल एक्सक्रीट होता है। तो इन शुरुआती छः घंटे के जब मीजोप्रोस्टॉल आपने मीजोप्रोस्टॉल की चार गोलियां ली, उसके पाँच से छः घंटे तक बच्चे को दूध ना पिलाएं। उसके बाद आप सेफली ब्रेस्ट फीड कर सकते हैं। इस दौरान अगर आपका बच्चा छोटा है, आप उसे अपना ही मिल्क देते हैं तो मीजोप्रोस्टॉल खाने के पहले एक्सप्रेस कर लें मिल्क को और उसे स्टोर करके रख लें और इस दौरान आप अपने बच्चे को दूध दे सकते हैं। मीजोप्रोस्टॉल के खाने के छः घंटे के बाद ब्रेस्ट फीडिंग अलाउ है, इससे आपके बच्चे को कोई नुकसान नहीं होता है। तो फ्रेंड्स, इस video में हमने बात की MTP kit के सही यूज़ से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस आंसर के बारे में, जो क्वेश्चंस आपने मुझसे पूछे थे। लेकिन जो इसका डिटेल video है, ये मेडिसिन्स कैसे काम करती हैं, क्या साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं, क्या प्रॉब्लम हो सकती है ये दवाओं को खान खाने से, इसके लिए video मैंने ऑलरेडी बना रखा है। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से जाके मेरे video को देख सकते हैं। अगर आपको ये video पसंद आया हो तो please like, share and subscribe करना ना भूलें। Thank you.